Hello friends Eastern on your table by Swati में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही डिलीशियस रेसिपी जो बनाना तो आसान है और खाना बड़े ही जायकेदार। हम लेंगे भीगी हुई मटर। ये 200 ग्राम मटर मैंने लगभग पाँच से छः घंटे पानी में भिगो दी थी और ये अच्छे से फूल चुकी है। एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप, मटर में बहुत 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 जल्दी कीड़े लग जाते हैं। तो आपको एक एक मटर का दाना थोड़ा सा ध्यान से देखना है, कहीं किसी मटर में कीड़ा तो नहीं है। तो ये देखिए, ये मुझे दिखा था, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ये टिप शेयर कर लें। तो ये मटर में इस तरीके से काला काला दिखता है, तो इस तरह के मटर के दाने हमें इस्तेमाल नहीं करने हैं। तो ये ज़रूर काम करिएगा। कभी भी छोले, राजमा या मटर ऐसी जो याले जो अनाज होते हैं, खड़े अनाज, इनको ज़रूर चेक कर लेना चाहिए। ऐसा तो नहीं कि इसमें किसी भी दाने में कीड़े लग गए हो। होता क्या है, हम तो सावधानी से रखते हैं, मगर बाज़ार से कभी-कभी ऐसा कोई ना कोई ऐसा दाना आ जाता है। तो इसलिए हमें पूरी मटर अच्छे से चेक कर लेनी है और उसके बाद ही आगे का प्रोसेस करना है। हमने लिए हैं दो मीडियम प्याज, चार पाँच हरी मिर्च, दो इंच अदरक का टुकड़ा और सात आठ लहसुन की कलियाँ। इन सब चीज़ों को हम मिक्सी के जार में डाल के दरदरा पीस लेंगे। बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं करेंगे, हल्का सा दरदरा ही करेंगे। तो चलिए इसको पीस लेते हैं। अगर आपकी मिक्सी में बिना पानी के ये पिस जाए तो बहुत अच्छी बात है, फिर भी अगर कुछ की मिक्सी में पानी के बिना नहीं पिसता है तो थोड़ा सा पानी एक दो चम्मच ऐड कर लीजिए। तो चलिए इसको पीस के हम मिलते हैं। तो बढ़िया दरदरा पेस्ट बन चुका है हमारा। तो हमें लेना है अब एक कुकर, और कुकर में ही हम बनाएँगे अपनी ये मटर की लाजवाब सब्जी। कुकर में हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल से इस सब्जी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो कोशिश करिए सरसों के तेल में बनाइए। अगर आप सरसों का तेल इस्तेमाल नहीं करते तो आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हैं उसमें ये सब्जी बना सकते हैं। तेल गर्म होने लगेगा तब हम इसमें ऐड करेंगे दो चुटकी हींग। हींग और मटर का कॉम्बिनेशन लाजवाब होता है और मटर में हींग ज़रूर डालना चाहिए, जिससे मटर कभी भी गैस वाली प्रॉपर्टी को इन्हेंस ना करे। अब हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैंने लिया है खड़ा जीरा, एक इलायची, थोड़ा सा चक्री फूल, चार पांच काली मिर्च, दो तेज पत्ते मैंने लिए हैं और साथ में तीन चार मैंने बीज लिए थे बड़ी इलायची के। ये सब चीज़ें हम गरम तेल में डालेंगे और ये हमारे खड़े मसाले जब क्रैकल करने लगेंगे, खड़े मसाले अच्छे से क्रैकल होने लगेंगे, तब इसमें आप लहसुन, अदरक और मिर्च और प्याज का जो हमने दरदरा पेस्ट बनाया था उसे ऐड करेंगे। प्याज को हमें गोल्डन होने तक भून लेना है। जब हमारा प्याज गोल्डन हो जाएगा तब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो जब तक प्याज हमारा गोल्डन हो रहा है तो चलिए मसाले तैयार कर लेते हैं।
एक कटोरी में हम लेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर और साथ में आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, जैसा भी आप तीखा खाते हो, क्योंकि हमने हरी मिर्च भी ऐड की, ये ध्यान रखिएगा। और आधा छोटा ही चम्मच हम ऐड करेंगे गरम मसाला। और एक स्पेशल इंग्रेडिएंट और ऐड करना है, अभी बताती हूँ। दो बड़े चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ छोले मसाले। आधा छोटा चम्मच ऐड करिए काला नमक, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगी हमारे मटर की सब्ज़ी का। और अब इन मसालों को हमें थोड़े से पानी में गीला करना है, जिससे हमारे जो मसालों का फ्लेवर है बहुत बढ़िया आएगा। जब मसाले पानी में थोड़े से पाँच से लगभग जब तक हमारा प्याज दरदरा हो रहा है, तब तक अगर हमारे मसाले पानी में फूलेंगे तो हमारे मसालों का फ्लेवर और भी इन्हेंस हो जाएगा। तो थोड़ी देर इस पानी में हम मसालों को भीगने देते हैं। लगभग मैंने एक चौथाई कप पानी ऐड किया है। प्याज बढ़िया भुन रहा है और प्याज भुनते समय जो ये आवाज़ आती है, इससे तो लगता है सब्ज़ी और ही जायकेदार बन जाती है। तो हमारा प्याज लगभग बनने वाला है, आधा मिनट और लगेगा। प्याज देखिए बिल्कुल तैयार है, बहुत अच्छा प्याज भुन चुका है। अब इसमें हम ये जो भीगे हुए मसाले थे उन्हें ऐड कर देंगे और इन मसालों को भी अच्छे से प्याज के साथ हम थोड़ा सा भून लेंगे। मसालों का काम, प्याज का काम हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे करना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना है। नहीं तो ये सब चीज़ अगर जल जाती हैं तो सब्ज़ी की महक, स्वाद सब में बहुत बड़ा चेंज आता है जो अच्छा नहीं लगता है। ये सब्ज़ी वाकई बहुत बढ़िया होती है। सबसे अच्छी बात ये है, अगर घर में सब्ज़ी ना हो या कुछ अलग खाने का मन हो तो बस आप पाँच से छः घंटे पहले सफ़ेद मटर को पानी में भिगो दीजिए और आराम से ये लाजवाब सब्ज़ी बनाइए। तो हमारे प्याज, मसाले सब बढ़िया से भुन चुके हैं। अब हम अपनी सफ़ेद मटर जो हमने भिगोई थी पानी में, उसको पानी हटा के ऐड करना है इस मसाले में। मसालों के साथ भी मटर को एक बार हमें भून लेना है। फ्लेम अभी मैंने हाई नहीं की है, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हम काम कर रहे हैं, क्योंकि नज़र हटी और दुर्घटना घटी वाला केस नहीं होना चाहिए। और तो और, आप लोग एक बात ध्यान रखिएगा, मटर को मैं कैसे सर्व करूँगी, किस चपाती के साथ सर्व करूँगी, किस रोटी के साथ सर्व करूँगी, ये तो एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है, मगर इस वीडियो में नहीं बताऊँगी, अगली वीडियो में बताऊँगी तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मटर भी मसालों के साथ लगभग दो से तीन मिनट अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो दो ग्लास मैं पानी ऐड करूँगी।
आपको जितनी गाढ़ी सब्ज़ी खानी हो उतना पानी आप ऐड करिए, मगर मटर को उबलने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो पानी मैंने दो गिलास ऐड किया है, जिससे हमारी मटर को समय और जो भी उसको उबलने के लिए टाइम लगना है उसके लिए उसको पानी मिल जाए। मगर अब कच्ची मटर हम डायरेक्ट सब्ज़ी बना रहे हैं तो उबलने में हो सकता है थोड़ी सी प्रॉब्लम आए। तो पहले हम इसमें नमक ऐड करते हैं और कैसे अच्छे से हमारी मटर पक जाए उसके लिए क्या करेंगे वो भी बताती हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दीजिए। और अभी हमें बंद नहीं करना है, जब अच्छे से उबाल आने लगेगी सब्ज़ी में तभी हमें अपने कुकर की लिड को लगाना है। और उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जिससे हमारी मटर बढ़िया से पक जाए तो इसके लिए हम ऐड करेंगे दो चुटकी बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा से हमारी जो मटर है कहीं से भी कड़ी नहीं रहेगी और अच्छे से उबल जाएगी। तो हम वेट करते हैं पानी में उबाल आने का। देखिए हमारी सब्ज़ी में बहुत बढ़िया उबाल आ चुका है, बहुत अच्छे से उबल रही है। अब हम कुकर की लिड को लगा देंगे, बंद कर देंगे कुकर। और हमें एक सीटी आने देनी है हाई फ्लेम पे। और हाई फ्लेम पे जब एक सीटी आ जाएगी फिर हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे लगभग पाँच से छः मिनट धीमे धीमे अपनी मटर को पकने देंगे। पाँच से छः मिनट पकने के बाद मैंने कुकर की स्टीम को पूरा रिलीज़ कर दिया। उसके बाद मैंने लिड को खोला है तो देखिए कितनी बढ़िया मटर पक चुकी है, बहुत ही जायकेदार दिख रही है। आप चाट की तरह इसी स्टेज पे खा सकते हैं। अगर आपको थोड़ी पतली सब्ज़ी चाहिए तो पानी ऐड करना होगा, मगर बिल्कुल बॉइलिंग वाटर, जितनी आवश्यकता उतना पानी ऐड करिए। मैंने आधा ग्लास पानी ऐड किया है और बिल्कुल उबलता पानी ही ऐड करना है, आपको ये ध्यान रखना है। और मटर पानी के साथ बढ़िया से पक चुकी है। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे थोड़ा सा पका लेते हैं। ध्यान रखिएगा कच्चा पानी, ठंडा पानी ये नहीं इस्तेमाल करना है, गर्म खौलता ही पानी, उबलता ही पानी हमें इस्तेमाल करना है। मटर बहुत अच्छे से पक चुकी है और बहुत ही लाजवाब लग रही है। देख लेते हैं मटर हमारी पक्की है कि नहीं पकी है। इसको चेक करने के लिए फिंगर से चेक करिए। बहुत ही लाजवाब एक एक मटर का दाना पक चुका है और बहुत अच्छे से पक चुका है। तो हमारी मटर बिल्कुल तैयार है। इसमें थोड़े से मसाले हम और ऐड करेंगे क्योंकि और भी जायकेदार बनाने के लिए। तो क्या क्या हमें ऐड करना है तो चलिए आगे बताती हूँ। इसके लिए हम ऐड करेंगे इसमें एक छोटा चम्मच खटाई, मतलब अमचूर पाउडर, क्योंकि हमने इसमें टमाटर या नींबू का इस्तेमाल नहीं किया है। अमचूर पाउडर से इसमें खटास आएगी। और आधा छोटा चम्मच मैंने गरम मसाला भी ऐड किया है, जिससे हमारे जो मटर का फ्लेवर है और ज़्यादा बढ़ के आए। मैंने पानी ऐड किया था, आपको अगर नमक कम लगता है तो इस स्टेज पे आप नमक भी ऐड कर सकते हैं। और लाजवाब मटर बिल्कुल तैयार है। ऊपर से धनिया से गार्निश करिए और सर्व करिए। इसके साथ मैंने कौन सी चपाती बनाई है, कौन सी क्या चीज़ें कैसे सर्व की है, आगे की वीडियो में ज़रूर बताऊंगी, इसलिए वीडियो से जुड़े रहिएगा और इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching, bye bye and enjoy.